नमस्कार, lwfclasses, easy way of learning, CGPSC, CG Vyapam, Patwari या सीजी से संबंधित कोई भी परीक्षा में छत्तीसगढ़ के प्रथम व्यक्तियों से संबंधित एक न एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। छत्तीसगढ़ के ऐसे व्यक्ति जिन्होंने छत्तीसगढ़ के लिए अपना विशेष योगदान दिया है, महत्व रखते हैं, इसलिए उनके बारे में जानकारी होना बहुत आवश्यक भी है और अपरिहार्य भी। उनके त्याग और उनके बलिदान को हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। हम CGPSC, CG Vyapam, CG Patwari, CG Forest, CG TET, CG POLICE और CG SI तथा छत्तीसगढ़ से संबंधित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए सामान्य अध्ययन विषय पर वीडियो अपलोड करते हैं। हम और भी विषय पर वीडियो अपलोड करेंगे। आइए तो शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ में प्रथम व्यक्ति से संबंधित पहला पार्ट हम अपलोड कर चुके हैं। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। दूसरा पार्ट आपके समक्ष आइए शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ की संकल्पना करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? उत्तर है पंडित सुन्दर लाल शर्मा। आखिर पंडित सुन्दर लाल शर्मा कौन थे, यह जानना अत्यंत आवश्यक है। पंडित सुन्दर लाल शर्मा जन्म हुआ 21 दिसंबर 1881 और मृत्यु हुई 28 दिसंबर 1940। छत्तीसगढ़ में जन जागरण तथा सामाजिक क्रांति के अग्रदूत थे सुंदरलाल शर्मा। वे कवि, सामाजिक कार्यकर्ता, समाज सेवक, इतिहासकार, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी तथा बहुमुखी प्रतिभा के धनी। इन्हें छत्तीसगढ़ का गांधी, छत्तीसगढ़ का प्रथम स्वप्नदृष्टा व संकल्पनाकार कहा जाता है। आपने हिंदी तथा छत्तीसगढ़ी में लगभग 18 ग्रंथों की रचना की, जिसमें छत्तीसगढ़ी दान लीला चर्चित कृति है। पंडित सुन्दर लाल शर्मा ने छत्तीसगढ़ी में दुलरवा पत्रिका तथा हिंदी में कृष्ण जन्म स्थान पत्रिका लिखा। छत्तीसगढ़ शासन ने उनके सम्मान में उनके नाम पर पंडित सुन्दर लाल शर्मा मुक्त विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ की स्थापना की। साथ ही साथ साहित्य एवं आंचलिक साहित्य के लिए पंडित सुन्दर लाल शर्मा सम्मान स्थापित किया है। छत्तीसगढ़ के प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक कौन थे? कैप्टन एडमंड। मराठा युद्ध के दौरान सीताबर्डी के युद्ध में मराठा पराजित हो गए। सन 1818 में नागपुर की संधि हुई, जिससे छत्तीसगढ़ में अंग्रेजों का अप्रत्यक्ष शासन स्थापित हो गया। इस समय रघुजी भोसले तृतीय काफी छोटे थे, इसलिए अंग्रेजों ने उनकी ओर से एजेंट बनकर शासन किया। नागपुर में प्रथम अंग्रेज रेजिमेंट जेनकिंस को नियुक्त किया गया। इस काल में छत्तीसगढ़ का शासन एक ब्रिटिश अधीक्षक के माध्यम से किया जाता था। कैप्टन एडमंड 1818 में छत्तीसगढ़ के प्रथम अधीक्षक बने। इन्होंने अपना संपूर्ण समय क्षेत्र में शांति एवं व्यवस्था स्थापित करने में लगा दिया। इनके शासनकाल में डोंगरगढ़ जिसे प्राचीन समय में कामावती पुरी कहा जाता था, कि जमींदार ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया, परंतु उसे दबा दिया गया। इस घटना के कुछ ही दिन पश्चात एडमंड की मृत्यु हो गई। इन्होंने छह माह तक शासन किया। तो इस तरह प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक थे कैप्टन एडमंड।
पजामा जोई वालो रखने।
छत्तीसगढ़ में प्रथम डिप्टी कमिश्नर कौन थे? छत्तीसगढ़ में प्रथम डिप्टी कमिश्नर थे चार्ल्स सी इलियट। 1 फरवरी 1855 को छत्तीसगढ़ के अंतिम मराठा जिलेदार गोपाल राव ने छत्तीसगढ़ का शासन सर चार्ल्स इलियट को सौंप दिया। नागपुर के अंतर्गत आने वाले सभी जिलों में डिप्टी कमिश्नर की नियुक्ति की गई। छत्तीसगढ़ ब्रिटिश साम्राज्य में विलय होने के पश्चात प्रशासनिक कार्य में सहायता हेतु अठारह सौ चौवन में तहसीलदारी व्यवस्था की शुरुआत की गई। इलियट ने छत्तीसगढ़ राज्य की राजस्व व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए तीन वर्षीय राजस्व व्यवस्था लागू की थी। यह महत्वपूर्ण तथ्य है। छत्तीसगढ़ राज्य पर अंग्रेजी हुकूमत का शासन सन अठारह सौ चौवन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक रहा। एक महत्वपूर्ण प्रश्न इनसे संबंधित है कि किस ब्रिटिश अधिकारी ने छत्तीसगढ़ राज्य की राजस्व व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए तीन वर्षीय राजस्व व्यवस्था लागू की थी? तो वह थे चार्ल्स सी इलियट। छत्तीसगढ़ में प्रथम महिला शासिका कौन थी? उत्तर है प्रफुल्ल कुमारी देवी। प्रफुल्ल कुमारी देवी का राज्याभिषेक होता है 1922 में। उम्र थी 12 वर्ष। उनका विवाह मयूरभंज महाराज के भतीजे प्रफुल्ल चंद्र भंज देव के साथ जनवरी 1927 में हो जाता है। महारानी प्रफुल्ल देवी केवल बस्तर की ही नहीं अपितु संपूर्ण छत्तीसगढ़ की प्रथम और एकमात्र महिला शासिका थी। उन्हें भी अंग्रेजों ने प्रताड़ित किया। महारानी को अपेंडिसाइटिस के ऑपरेशन के लिए लंदन भेजा गया था, जहां उनका देहावसान 1936 को संदेहास्पद स्थितियों में हो गया। संभवतः उन्हें अंग्रेज शासकों द्वारा षड्यंत्र पूर्वक मार दिया गया। इसके बाद प्रभुनी चंद्र भंज को ब्रिटिश शासन ने औपचारिक रूप से गद्दी पर बैठाया एवं रियासती शासन की बागडोर अपने हाथ में ले ली। तो छत्तीसगढ़ की प्रथम शासिका थी प्रफुल्ल कुमारी देवी। आपके साथ यह महत्वपूर्ण पिक्चर शेयर कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद कौन थे? उत्तर है गेंद सिंह। छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद गेंद सिंह 1825 परलकोट विद्रोह, परलकोट या फिर कहें भोपाल पटनम संघर्ष 1825 को उत्तर बस्तर में हुआ था। इसके शासक महिपाल देव राजपूत जी थे। इस विद्रोह के नेतृत्वकर्ता भी गेंद सिंह राजपूत ही थे। गेंद सिंह परलकोट के जमींदार भी थे। गेंद सिंह राजपूत को भूमिया राजा भी कहा जाता था। इस विद्रोह का मुख्य कारण था कि यहाँ के लोगों को लगता था कि अंग्रेज उनके हिंदू धर्म को बर्बाद कर देंगे या फिर कहें कि धर्म परिवर्तन करवा देंगे, जैसा कि वे अन्य राज्यों में कर रहे थे। साथ ही बस्तर में अबुझमाड़ियों पर हो रहे शोषण से मुक्त करना था। विद्रोह के समय सभी विद्रोहियों ने अपना प्रतीक चिन्ह एक धावड़ा वृक्ष की टहनी को बनाया। ये भी कहा जाता है कि इसकी पत्ती कभी भी सूखनी नहीं चाहिए। इस विद्रोह को अंग्रेज अधिकारी पेवे ने यद्यपि दमन कर दिया था। वीर गेंद सिंह राजपूत को 10 जनवरी 1825 को अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया एवं जल्द ही 20 जनवरी 1825 को फांसी दे दी गई। गेंद सिंह राजपूत को छत्तीसगढ़ एवं बस्तर का प्रथम शहीद कहा जाता है। तो यह डिटेल आपके साथ शेयर करने का मकसद यही है कि जब आप इनके बारे में जानेंगे तो खुद भी उत्प्रेरित होंगे, साथ ही आप इन्हें भूल नहीं पाएंगे। छत्तीसगढ़ के प्रथम बलिदानी कौन थे? उत्तर है वीर नारायण सिंह। वीर नारायण सिंह छत्तीसगढ़ के प्रथम क्रांतिकारी नेता थे। किसानों में चेतना जागृत कर उन्हें संगठित किया। ब्रिटिश शासन से लोहा लेने के लिए सर्वप्रथम सोना खान से शंखनाद किया। पहली बार सोना खान में एकत्र किसानों ने हथियार उठा लिए थे। वे साहूकारों के विरुद्ध एकत्रित होने लगे थे। नारायण सिंह के नेतृत्व में कसडोल की ओर कूच कर गए। नारायण सिंह ने साहूकारों के भंडारों से अनाज जब्त कर भूखे किसानों में बांट दिया। अंग्रेज इससे नाराज हो गए। छत्तीसगढ़ के इतिहास में यह ब्रिटिश कंपनी शासन के विरुद्ध पहली क्रांतिकारी घटना थी। जनता की हिफाजत के लिए 2 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को अपने एक साथी के साथ नारायण सिंह लेफ्टिनेंट स्मिथ के सामने पहुंचे, किंतु हथियार नहीं डाले। छत्तीसगढ़ के डिप्टी कमिश्नर इलियट ने लिखा कि कोर्ट के समक्ष जमींदार को पेश किया गया। उन पर अठारह सौ सत्तावन का अधिनियम के सेक्शन 6 एक्ट 14 के अंतर्गत अभियोग चलाया गया। 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन की सुबह जनरल परेड के समय सैनिक टुकड़ी के समक्ष उन्हें फांसी दे दी गई। इस तरह छत्तीसगढ़ के सर्वप्रथम बलिदानी थे वीर नारायण सिंह, जिन्हें अठारह सौ सत्तावन में फांसी दी गई थी। वह जमींदार थे, लेकिन बहुत ही दयालु थे तथा उस समय में जो अकाल हुआ था, भूखे किसानों और मजदूरों के लिए उन्होंने अनाज वितरित किए थे और जब कमी पड़ी थी तो साहूकारों से अनाज को छीना गया था।
और उन भूखे किसानों को बांट दिया गया था। इससे अंग्रेज नाराज हो गए थे। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आपसे एक आग्रह है कि इस वीडियो को शेयर जरूर करें, साथ ही साथ लाइक भी, और, और lwfclasses channel को सब्सक्राइब करें, प्रेस करें बेल आइकन, ताकि हमारे हर एक वीडियो की जानकारी अपलोड होते ही आपको तुरंत मिल सके। आइए आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ के स्वतंत्रता संग्राम में प्रथम शहीद कौन थे? इसका भी उत्तर वीर नारायण सिंह ही है। छत्तीसगढ़ के प्रथम सेनानी शहीद कौन थे? इसका उत्तर है हनुमान सिंह। देखिए, छत्तीसगढ़ के स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम शहीद वीर नारायण सिंह थे, लेकिन छत्तीसगढ़ के प्रथम सेनानी शहीद थे हनुमान सिंह। वीर हनुमान सिंह अठारह सौ सत्तावन के महाविद्रोह के छत्तीसगढ़ी नायकों में से एक थे, जिनको छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे भी कहा जाता है। रायपुर में उस समय एक फौजी छावनी थी, जिसे तृतीय रेगुलर रेजिमेंट के नाम से जाना जाता था। ठाकुर हनुमान सिंह इसी फौज में मैगजीन लश्कर के पद पर नियुक्त थे। विदेशी हुकूमत के प्रति घृणा और गुस्सा था। हनुमान सिंह ने रायपुर में विद्रोह का नेतृत्व किया। विद्रोह के समय सन अठारह सौ सत्तावन में उनकी आयु मात्र 35 वर्ष की थी। वह मूलतः बैसवाड़ा यानी राजस्थान के राजपूत थे। 18 जनवरी अठारह सौ अंठावन को उन्होंने सार्जेंट मेजर सिडवेल की हत्या कर दी थी, जो रामपुर के तृतीय रेजिमेंट का फौजी अफसर था। लेफ्टिनेंट रॉट और lieutenant C H Lucy Smith ने अन्य सैनिकों के सहयोग से विद्रोह पर काबू पा लिया। हनुमान सिंह फरार होने में सफल हो गए, किंतु उनके सत्रह साथियों को अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद हनुमान सिंह कभी अंग्रेजों के हाथ नहीं लगे। 22 जनवरी अठारह सौ अंठावन को उनके साथी क्रांतिकारियों को फांसी दे दी गई। तो जब सेनानी आए, छत्तीसगढ़ के प्रथम सेनानी शहीद आए, तब हनुमान सिंह है, क्योंकि यह सेना में नियुक्त थे। छत्तीसगढ़ में सहकारिता के जनक कौन थे? उत्तर है पंडित बामन राव लाखे। पंडित बामन राव लाखे को छत्तीसगढ़ में सहकारिता का जनक माना जाता है। छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक कौन थे? उत्तर है माधव राव सप्रे। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन में पंडित माधव राव सप्रे का नाम स्वर्ण अक्षरों में दर्ज है। उनका जन्म 19 जून 1871 को दमोह जिले के पथरिया ग्राम में हुआ था। छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता का जनक माधवराव सप्रे जी को जाता है, क्योंकि सन 1900 में जब समूचे छत्तीसगढ़ में प्रिंटिंग प्रेस, प्रिंटिंग प्रेस नहीं था, तब उन्होंने पंडित बामन राव लाखे तथा रामराव चिंचोलकर के सहयोग से बिलासपुर में, जो अब गोरेला पेंड्रा मरवाही में पड़ता है, छोटे से गांव पेंड्रा रोड में छत्तीसगढ़ मित्र नामक मासिक पत्रिका निकाली। हालांकि यह पत्रिका सिर्फ तीन साल ही चल पाई। सप्रे जी ने लगभग 16 ग्रंथ लिखे। उनका निधन 23 अप्रैल 1926 को रायपुर में हुआ। छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक माधवराव सप्रे। छत्तीसगढ़ का पहली बार उल्लेख किसने किया? दलपत राव। छत्तीसगढ़ का पहली बार उल्लेख करने वाले थे दलपत राव। छत्तीसगढ़ का साहित्य में पहली बार उल्लेख किसने किया? उत्तर है गोपाल मिश्र। छत्तीसगढ़ का साहित्य में पहली बार उल्लेख करने वाले थे गोपाल मिश्र, खूब तमाशा में। छत्तीसगढ़ी भाषा की प्रथम महिला साहित्यकार कौन है? उत्तर है निरुपमा शर्मा। छत्तीसगढ़ी भाषा की प्रथम महिला साहित्यकार थी निरुपमा शर्मा। छत्तीसगढ़ की प्रथम कवित्री कौन थी? उत्तर है डॉक्टर निरुपमा शर्मा, जिन्हें सोनाबाई के नाम से जाना जाता था। छत्तीसगढ़ की प्रथम कवित्री थी। छत्तीसगढ़ राज्य में कबीर पंथ के संस्थापक कौन थे? उत्तर है धनी धर्मदास। छत्तीसगढ़ राज्य में कबीर पंथ के संस्थापक थे धनी धर्मदास। छत्तीसगढ़ के साहित्यकार जिन्होंने प्रथम बार छत्तीसगढ़ या छत्तीसगढ़ी शब्द का प्रयोग किया था, कवि दलपत रामराव। छत्तीसगढ़ के सर्वप्रथम साहित्यकार जिन्होंने प्रथम बार छत्तीसगढ़ या छत्तीसगढ़ी शब्द का प्रयोग किया, कवि दलपत रामराव। खैरागढ़ के चारण कवि थे दलपत रामराव साहब। छत्तीसगढ़ी व्याकरण प्रणेता कौन थे? उत्तर है हीरालाल काव्योपाध्याय। छत्तीसगढ़ी व्याकरण के प्रणेता थे हीरालाल काव्योपाध्याय, जिन्हें छत्तीसगढ़ी का पाणिनि भी कहा जाता है। इनका जन्म हुआ 1856 में, मूल ग्राम राखी भाटा गांव, जिला धमतरी में। 34 वर्ष की उम्र में अक्टूबर 1890 में इनका देहावसान हो गया। जब 1885 में हीरालाल काव्योपाध्याय जी ने छत्तीसगढ़ी व्याकरण लिखा, तब खड़ी बोली का कोई सर्वमान्य और प्रामाणिक व्याकरण नहीं था। सन सन 1890 में प्रकाशित छत्तीसगढ़ी व्याकरण उनकी सातवीं एवं अंतिम कृति थी। इसी कृति को अभूतपूर्व लोकप्रियता मिली। इन्होंने कई रचनाएं लिखी, जिनमें साला गीत चंद्रिका, दुर्गायन, बालोपयोगी गीत, रॉयल रीडर भाग एक और भाग दो अंग्रेजी में थे।
गीत रसिक, छत्तीसगढ़ी व्याकरण इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। इसी कृति को संशोधित कर पंडित लोचन प्रसाद पांडे ने मध्य प्रदेश शासन में प्रकाशित करवाया। अंग्रेजी में अनुवाद करने वाले थे महान भाषा शास्त्री सर जॉर्ज ग्रियर्सन। तो आप याद रखें, छत्तीसगढ़ी व्याकरण के प्रणेता हीरालाल काव्योपाध्याय। छत्तीसगढ़ी के प्रथम कवि कौन थे? नरसिंह दास। नरसिंह दास छत्तीसगढ़ी के प्रथम कवि थे। इन्होंने लिखा था शिवायन 1704 में। छत्तीसगढ़ी की प्रथम कहानी कौन सी थी? छत्तीसगढ़ी की प्रथम कहानी हीरू के कहनी, और यह लिखी गई थी 1926 में। छत्तीसगढ़ी के प्रथम कहानीकार कौन थे? वंशीधर पांडे। छत्तीसगढ़ी के प्रथम कहानीकार थे वंशीधर पांडे। छत्तीसगढ़ के पहले जन कवि कौन थे? कोदूराम दलित। कोदूराम दलित छत्तीसगढ़ के पहले जन कवि थे। छत्तीसगढ़ के धुरंधर कवि अपने व्यंग्य गीतों के कारण लोकप्रिय थे। सियासी कोट 1967 में, बहुजन हिताय सुखाय 2000, जन्म 5 मार्च 1910 को जिला दुर्ग में और निधन हुआ इनका 28 सितंबर 1967 को। उनकी रचनाएं थीं सियासी गोठ, कनवा समधी, अलहन दू मितान, हमर देश, कृष्ण जन्म, बाल निबंध, कथा कहानी, छत्तीसगढ़ी शब्द भंडार, अवलोकोक्ति। तो इस तरह इन्होंने कई रचनाएं लिखी और अपने व्यंग्य गीतों के कारण यह काफी लोकप्रिय थे। छत्तीसगढ़ी के प्रथम निबंधकार कौन थे? छत्तीसगढ़ के प्रथम निबंधकार कौन थे? उत्तर है केयर भूषण। प्रथम निबंधकार केयर भूषण राडी ब्राह्मण के दुर्दशा 1968 में इन्होंने लिखा। छत्तीसगढ़ी का प्रथम निबंध कौन था? राडी ब्राह्मण की दुर्दशा। छत्तीसगढ़ का प्रथम निबंध था राडी ब्राह्मण की दुर्दशा 1968 में। छत्तीसगढ़ के प्रथम नाटककार कौन थे? उत्तर है लोचन प्रसाद पांडे। प्रथम नाटककार लोचन प्रसाद पांडे ने लिखा था करिकाल 1905 में, जो कि छत्तीसगढ़ का प्रथम नाटक था। छत्तीसगढ़ का प्रथम नाटक कौन सा है? करिकाल 1905 में लिखा गया।
छत्तीसगढ़ के प्रथम उपन्यासकार कौन थे? शिवशंकर शुक्ल। मोगरा 1965 में उन्होंने लिखा। छत्तीसगढ़ी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो मोगरा, और यह लिखा था शिवशंकर शुक्ल ने 1965 में। छत्तीसगढ़ी का प्रथम अंग्रेजी ग्रामर किसने लिखा? उत्तर है George Grierson. George Grierson a grammar of Chhattisgarh dialect सन 1890 में प्रकाशित छत्तीसगढ़ी व्याकरण की ऐसी कृति है जिसका अनुवाद महान भाषा शास्त्री सर जॉर्ज ग्रियर्सन ने journal of Asiatic Society of Bengal के जिल्द 30 भाग एक में प्रकाशित करवाया। गियर्सन ने इस कृति को दो भागों में प्रकाशित किया, एक में विशुद्ध व्याकरण व दूसरे में मुहावरे, कहावतें, पहेली, लोकगीत, कथा एवं कहानी इत्यादि। कहानी और लोक कथा के लिए चर्चित छत्तीसगढ़ के चुनिंदा कथाओं को भाग दो में गियर्सन ने प्रकाशित किया। गियर्सन ने आभार व्यक्त करते हुए हीरालाल जी के संबंध में लिखा कि हीरालाल जी जैसे विद्वानों के कारण ही हम भिन्न भिन्न भाषाओं के बीच सेतु बनाने के अपने प्रयास में सफल हो पाते हैं। हीरालाल काव्योपाध्याय इसी नाम से जाने जाते हैं। तो हीरालाल काव्योपाध्याय ने जो ग्रामर लिखा था उसका अंग्रेजी अनुवाद करने वाले थे जॉर्ज गियर्सन, जो कि भाषा शास्त्री थे। छत्तीसगढ़ के प्रथम कलचुरी शासक कौन थे? उत्तर है कलिंगराज। प्रथम कलचुरी शासक कलिंगराज, राजधानी थी तुम्माण। छत्तीसगढ़ में कलचुरी वंश की स्थापना कलिंगराज ने 1000 से 1020 में किया था। रतनपुर की प्रसिद्धि चारों युगों में थी। सतयुग में इसका नाम मणिपुर, त्रेता में इसका नाम था मणिकपुर, द्वापर में हिरकपुर और कलयुग में रतनपुर के नाम से यह शहर जाना जाता है। रतनपुर में कलचुरी राजवंशों की लाहौरी शाखा ने 10वीं शताब्दी में राज्य स्थापित किया। कलिंगराज छत्तीसगढ़ में कलचुरी वंश का वास्तविक संस्थापक था। कलचुरी वंश का अंतिम शासक था रघुनाथ। तो आप याद रखें, वास्तविक संस्थापक कलचुरी वंश के थे कलिंगराज। छत्तीसगढ़ में प्रथम व्यक्ति पर हमारा यह वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट्स करके जरूर बताएं। छत्तीसगढ़ में प्रथम मराठा शासक कौन थे? उत्तर है बिंबाजी भोसले। प्रथम मराठा शासक बिंबाजी भोसले, राजधानी थी रतनपुर। 1741 में भोसले शासक के सेनापति भास्कर पंत ने रतनपुर में आक्रमण कर रघुनाथ सिंह को पराजित कर दिया। कलचुरी शासक थे रघुनाथ सिंह को और उसे ही अपने प्रतिनिधि के रूप में रखा। रघुनाथ सिंह की मृत्यु के पश्चात 1745 में मोहन सिंह को प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया।
उसकी मृत्यु सत्रह सौ अंठानवे होने के बाद बिंबाजी भोसला ने प्रत्यक्ष शासन प्रारंभ किया। तो इस तरह अठारह सौ अंठावन में प्रत्यक्ष शासन प्रारंभ हो गया। रघुजी प्रथम के पुत्र बिंबाजी राव भोसले को छत्तीसगढ़ पैतृक संपत्ति के रूप में प्राप्त हुआ था। ये छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक माने जाते हैं। रायपुर और रतनपुर का एकीकरण कर राजधानी रतनपुर को इन्होंने बनाया था। छत्तीसगढ़ के प्रथम सूबेदार कौन थे? उत्तर है महिपत राव दिनकर, सत्रह सौ सतासी से सत्रह सौ नब्बे। प्रथम सूबेदार महिपत राव दिनकर, राजधानी थी रतनपुर। महिपत राव दिनकर को छत्तीसगढ़ का पहले सूबेदार नियुक्त किया गया। इन्होंने सत्रह सौ सतासी से सत्रह सौ नब्बे तक शासन किया। सत्रह सौ नब्बे में ही यूरोपीय यात्री फॉरेस्टर छत्तीसगढ़ आया। आनंदीबाई से सत्ता के लिए संघर्ष हुआ। व्यंकोजी भोसले सत्रह सौ सतासी से अठारह सौ ग्यारह ने नागपुर में ही रहकर छत्तीसगढ़ का शासन चलाने का निर्णय लिया और सूबेदारों की नियुक्ति की। छत्तीसगढ़ में सूबा शासन या सूबेदारी प्रथा की शुरुआत की। सूबा शासन का तात्पर्य था अप्रत्यक्ष रूप से शासन करना। सत्रह सौ सतासी से अठारह सौ अठारह तक यह चला। छत्तीसगढ़ के प्रथम जिलेदार कौन थे? उत्तर है कृष्णाराव अप्पा। पुनः भोसले शासन छत्तीसगढ़ 1830 से अठारह सौ चौवन के दौरान शासन भोसले द्वारा नियुक्त प्रथम जिलेदार कृष्णा राव अप्पा थे। 1830 में इन्हें नियुक्त किया गया था। छत्तीसगढ़ के पद्मश्री से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? उत्तर है मुकुटधर पांडे। यह सम्मान इन्हें 1976 में प्राप्त हुआ था। छत्तीसगढ़ की पद्मश्री से सम्मानित प्रथम महिला कौन है? उत्तर है तीजन बाई, और यह सम्मान इन्हें मिला उन्नीस सौ सतासी में। बहुत महत्वपूर्ण तथ्य हैं, आप इन्हें जरूर याद रखें। छत्तीसगढ़ के पद्म भूषण से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? उत्तर है हबीब तनवीर, और इन्हें यह पुरस्कार मिला था 2002 में। हबीब तनवीर का जन्म होता है 1 सितंबर 1923 को रायपुर में और निधन हुआ 8 जून 2009 को भोपाल में। भारत के मशहूर पटकथा लेखक, नाट्य निर्देशक, कवि और अभिनेता थे। उनकी प्रमुख कृतियों में आगरा बाजार उन्नीस सौ चौवन, चरणदास चोर 1975 शामिल है। उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में दिल्ली में एक नया थिएटर कंपनी स्थापित की। हबीब तनवीर को संगीत नाटक अकादमी उन्नीस सौ उनहत्तर, पद्मश्री अवार्ड उन्नीस सौ तिरासी, संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप उन्नीस सौ छियानवे।
वे पद्म विभूषण 2002 जैसे सम्मान भी मिले। वे उन्नीस सौ बहत्तर से 1978 तक संसद के उच्च सदन यानी राज्यसभा के सदस्य भी रहे। उनका नाटक Charandas Chor Edinburgh international drama festival में पुरस्कृत होने वाला पहला भारतीय नाटक था और यह पुरस्कृत हुआ था उन्नीस सौ बयासी में। बहुत महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे और इनके बारे में कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। छत्तीसगढ़ की पद्म भूषण से सम्मानित प्रथम महिला कौन है? उत्तर है तीजन बाई। इन्हें यह पुरस्कार मिला था 2003 में। तीजन बाई का जन्म हुआ भिलाई में, छत्तीसगढ़ राज्य के पारदी अनुसूचित जनजाति से यह संबंधित है। उन्नीस सौ सतासी में पद्मश्री, 2003 में पद्म भूषण और भारत सरकार द्वारा उन्नीस, 2019 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ पंचानवे में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला, जो भारत की राष्ट्रीय संगीत अकादमी नृत्य और नाटक द्वारा दिया गया। देश विदेश में अपनी कला का प्रदर्शन करने वाली तीजन बाई को बिलासपुर विश्वविद्यालय द्वारा डीलिट मादक उपाधि भी प्रदान की गई है। तो ये पंडवानी गायिका हैं, छत्तीसगढ़ की काफी मशहूर गायिका हैं तीजन बाई। छत्तीसगढ़ का प्रथम मिनी माता सम्मान किसे प्रदान किया गया? उत्तर है श्रीमती बिन्नी बाई और इन्हें यह पुरस्कार दिया गया 2001 में। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा यह सम्मान 2001 में स्थापित किया गया था। डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान के प्रथम प्राप्तकर्ता कौन है? उत्तर है श्रीकांत गोवर्धन 2001 में। यह सम्मान भी 2001 में प्रारंभ किया गया था छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा। पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान के प्राप्तकर्ता प्रथम व्यक्ति कौन है? उत्तर है के आर भूषण। 2001 में इन्हें यह सम्मान दिया गया। 2001 में पंडित रविशंकर शुक्ल के सम्मान में यह पुरस्कार शुरू किया गया था। पंडित सुन्दर लाल शर्मा सम्मान के प्राप्तकर्ता प्रथम व्यक्ति कौन है? उत्तर है विनोद कुमार शुक्ल। इन्हें यह सम्मान 2001 में प्रदान किया गया जब यह पुरस्कार प्रारंभ किया गया। गुंडाधूर सम्मान के प्रथम प्राप्तकर्ता कौन है? उत्तर है आशीष अरोरा 2001 में। आशीष अरोरा को यह सम्मान 2001 में इसकी स्थापना वर्ष में दिया गया था। हमारा यह वीडियो आपको कैसा लग रहा है जरूर कमेंट्स करके बताएं। जहां तक मेरा मानना है यह छत्तीसगढ़ की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है और इसमें हमने काफी तथ्यात्मक जानकारी जुटाकर आपके समक्ष प्रस्तुत की है जो आपको अन्य किसी वीडियो में प्राप्त होने वाली नहीं है।
आइए कुछ वैकल्पिक प्रश्नों पर विचार करते हैं। छत्तीसगढ़ का प्रथम शहीद सेनानी कौन था? सुंदरलाल बहादुर साय, हनुमान सिंह, वीर नारायण सिंह, गुंडाधुर। उत्तर है वीर नारायण सिंह। सन अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान छत्तीसगढ़ राज्य के सिपाही उपद्रव का नेता कौन था? A Shivraj Singh, B Narayan Singh, C Kalyan Singh, D Hanuman Singh. उत्तर है हनुमान सिंह। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद कौन थे? ठाकुर प्यारेलाल सिंह, दादा धर्माधिकारी, वीर नारायण सिंह, डी हनुमान सिंह। उत्तर है वीर नारायण सिंह। छत्तीसगढ़ में सूबा शासन के अंतर्गत नियुक्त प्रथम सूबेदार कौन था? भवानी कालू, सखाराम हरि, यादव राव दिनकर, महिपत राव दिनकर। उत्तर है महिपत राव दिनकर। तो दोस्तों, यह था हमारा एक छोटा सा प्रयास। इस छोटे से प्रयास में आप कितना संतुष्ट हुए हैं, कमियां हो वह भी बताएं, और अगर कोई चीज अच्छी लगती है वह भी आप बताएं, ताकि हम अपने वीडियो में लगातार सुधार करते रहें और आपके लिए उपयोगी सामग्री प्रस्तुत करते रहें। दोस्तों, छत्तीसगढ़ से संबंधित हमने विभिन्न टॉपिक पर कई वीडियो अपलोड किए हैं जो आपके लिए उपयोगी हो सकते हैं। हम अगले वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।